Are you listening to me carefully and obediently and sincerely and, uh, and definitely? क्यों बच्चों, आवाज़ ठीक ठीक है? अब लुकमान ने अभी एंट्री मारी है, welcome to Lukman. हम्म, चलें जी, अब बताएं, अब ठीक है। तो बताएं बच्चों, ईद पे कैसा रहा आप लोगों का दिन, और कैसी रही आप लोगों की बोटियाँ, और कैसे रहे आप लोगों के पुलाव पुलाव बिरयानियाँ, टिक्के, क्या कुछ खाया बच्चों, कुछ बताएंगे ज़रा? Thanks sir, not क्या कहते हैं, not mention नहीं, my pleasure. <laughs> चलें बच्चों, आज हमने पढ़ना है Cytoplasm. इसको भी खा के चेक करते हैं ये कैसा होता है। Cytoplasm और ऑर्गेनेली स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, सेल का जो लिविंग मैटर होता है ना, आप लोगों को मैंने पहले बता दिया था कि सेल वॉल नॉन लिविंग है, ठीक है। अच्छा जी, तो लिविंग मैटर बचता है पीछे, सेल वॉल को निकाल दें तो वो प्रोटोप्लाज्म होता है। सेल मेम्ब्रेन भी इसमें शामिल नहीं है, प्रोटोप्लास्ट वो कहलाती है अगर सेल मेम्ब्रेन भी शामिल करें तो। सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल को निकाल के जो पीछे बचता है ना बच्चों, वो प्रोटोप्लाज्म है। ये एक आप लोगों का सेल है, इस सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, ये न्यूक्लियस है, सबको पता है, ये Cytoplasm है, Cytoplasm है, सबको पता है ना बच्चों, ये क्या है, न्यूक्लियस। इन दोनों चीज़ों को जब बच्चों ऐड करते हैं ना, न्यूक्लियस और उसके साथ सारा कुछ जो आपके इर्द गिर्द नज़र आ रहा है, ठीक है, Cytoplasm जो आप लोगों को बचपन में बताया गया कि न्यूक्लियस के इर्द गिर्द जो कुछ भी है वो सारा Cytoplasm है। तो nucleus plus cytoplasm is equal to protoplasm. This is the living matter of the sub living matter of the cell, ठीक है। तमाम लोग कमेंट करें protoplasm is equal to nucleus plus cytoplasm, याद हो जाएगा ना आपको इंशाल्लाह, फिर आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। Cytoplasm अब कहाँ पे होता है, आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं Cytoplasm को, जो कि प्रोटोप्लाज्म का बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। तो बच्चों Cytoplasm आपका अल्लाह भला करे, मुझे जो लग जो लग जो लग रहा है वो न्यूक्लियस से लेके Cytoplasm जो है ना वो सेल मेम्ब्रेन तक प्रेजेंट होता है। देखें Cytoplasm आपका न्यूक्लियस से लेके, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेके कहाँ तक मौजूद है, ये सेल मेम्ब्रेन तक मौजूद है। It is the region between between two membranes. Number one, nuclear membrane, nuclear membrane and सेल मेम्ब्रेन, जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। इन दो मेम्ब्रेन्स के दरमियान जो सारा मटेरियल है बच्चों, इसको हम Cytoplasm. बच्चों कमेंट्स नहीं किया सबने, खान साहब ने किया अभी तक। Protoplasm is equal to cytoplasm plus nucleus. बाकी बच्चे बेटे सोया ना करें, जगा करें, ठीक है। मोहम्मद साहब ने एंट्री मारी है, वेलकम टू मोहम्मद। याद रखें बच्चों, ये कॉमन कंपोनेंट है between prokaryotic and eukaryotic cell, common in eu and prokaryotic cells. दोनों के अंदर Cytoplasm लाजमी होता है, प्रोकैरियोटिक के अंदर भी होता है और यूकैरियोटिक के अंदर भी Cytoplasm मौजूद होता है। फर्क ये है कि जो प्रोकैरियोटिक का Cytoplasm है, इसके Cytoplasm में साइटोस्केलेटन नहीं होता, साइटोस्केलेटन नहीं होता, एब्सेंट। और यूकैरियोटिक के अंदर साइटोस्केलेटन Cytoplasm के अंदर प्रेजेंट होता है। ये बड़ा डिफरेंस है। अगर आपके सामने यूकैरियोटिक सेल का Cytoplasm है तो इसके अंदर साइटोस्केलेटन होगा, इस तरह से ये माइक्रो ट्यूब्यूल्स और माइक्रो फिलामेंट्स वगैरह होंगे। अगर एक बैक्टीरियल सेल का Cytoplasm है तो उसके सेल में कोई साइटोस्केलेटन नहीं होगा। साइटोस्केलेटन आप लोगों को पढ़ाएंगे आगे, ये सेल के स्ट्रक्चर को मेंटेन करने वाला स्ट्रक्चर होता है, मटेरियल होता है, तो नहीं होता बेटे Cytoplasm, ठीक है। और दूसरी membrane bound organelles, cytoskeleton plus some other membrane bound organelles. Membrane, एक तो ये डिफरेंस हो गया, दूसरी दूसरी पॉइंट में हम लिखेंगे मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज क्या है, एब्सेंट, जबकि यहां लिखेंगे कि मेम्ब्रेन बाउंड। बच्चों कौन सी होती है, कोई बताएगा? आप सब सियाने हैं मेरी तरह, आप में से कौन बताएगा कि मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज कौन सी होती हैं? कोई बता दे तो मैं आप लोगों को इनाम दे सकता हूँ, इनाम दूंगा इंशाल्लाह। कोई बताएगा? यूकैरियोटिक के अंदर मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होते हैं Cytoplasm में, इसमें नहीं होते। हाँ जी बताएंगे नाम जल्दी से, देखते हैं कौन से आना आप में से। शाबाश, बता दें बता दें बता दें।
Very good, very good. Neha पूछ रही है वीडियो क्या हुआ? नहीं बेटे कुछ भी नहीं हुआ। माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट बिल्कुल ठीक बताया। तो ये वाले स्ट्रक्चर इधर मौजूद है, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट हो गए, ये बच्चों एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गए, मेम्ब्रेन बाउंड है, ठीक है, गोल्जी अपरेटस हो गए, ये गोल्जी अपरेटस हो गए। तो ये सारी चीज़ें यूकैरियोटिक सेल के Cytoplasm में होती हैं, प्रोकैरियोटिक सेल के Cytoplasm में नहीं होती। तो ये दोनों के Cytoplasm को मैंने कंपेयर किया, बेशक दोनों में मौजूद है लेकिन थोड़ा सा फर्क है दोनों में। अब देखते हैं कि Cytoplasm की नेचर क्या है, इसके अंदर कौन कौन से केमिकल्स प्रेजेंट है। अच्छा, ये बात याद रखें लुकमान साहब के राइबोसोम मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते, इसीलिए राइबोसोम दोनों में होते हैं, प्रोकैरियोटिक में भी होते हैं और यूकैरियोटिक में भी होते हैं। सो ध्यान से जरा, राइबोसोम नहीं आएगा इसमें, उसकी कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, दोनों में होता है। Cytoplasm की नेचर देखें तो इसमें बच्चों 90% वाटर है। जहां वाटर आ जाता है ना वहां पे सोल्यूशन बन जाता है बच्चों, याद रखो सोल्यूशन बन जाता है, सोल्यूशन बन जाता है, ठीक है। जब भी पानी आता है ना कहीं पे और उसमें चीजें पड़ी हुई हो तो ये सोल्यूशन है, सोल्यूशन है। इसमें दो तरह का सोल्यूशन होगा, एक होता है ट्रू सोल्यूशन और दूसरा होता है कोलाइडल सोल्यूशन। ऐसा सोल्यूशन जिसमें छोटे छोटे small particles, small ion, small molecules dissolve हुए होते हैं, उसको हम कहते हैं true solution. Small molecules of solute. अगर सल्यूट के तौर पर छोटे मॉलिक्यूल हैं तो ऐसा सोल्यूशन ट्रू सोल्यूशन होता है, और अगर सल्यूट के तौर पर लार्ज मॉलिक्यूल्स हैं, लार्ज मॉलिक्यूल हैं तो ऐसे सोल्यूशन को कोलाइडल सोल्यूशन कहते हैं, लार्ज मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉल्यूट। तो कुछ हिस्सों पे सेल के Cytoplasm में स्मॉल मॉलिक्यूल होते हैं और कुछ हिस्सों में बड़े मॉलिक्यूल होते हैं। मसलन सॉल्ट्स, एग्जाम्पल आपको बता रहा हूं, salts, sugars, amino acids, fatty acids, vitamins, vitamins, ये वाले जो छोटे छोटे बच्चों मॉलिक्यूल्स हैं, ये छोटे छोटे जो चीजें हैं, न्यूक्लियोटाइड्स वगैरह और गैसेस, ये सब चीजें स्मॉल मॉलिक्यूल हैं, इनका सोल्यूशन ट्रू सोल्यूशन है। कहीं कहीं पे लार्ज मॉलिक्यूल भी होते हैं, मसलन फैट्स, प्रोटीन्स, ऐसी चीजें Cytoplasm के सोल्यूशन में कोलाइडल, कोलाइडल सोल्यूशन बनाते हैं। ठीक है बच्चों, क्लियर?
उसके अलावा एक और बात याद रखें कि सेल के न्यूक्लियस के करीब इस हिस्से में जो Cytoplasm होता है ना, ये वाला, इस हिस्से में जो Cytoplasm होता है, जो दरमियान में होता है, दरमियान में सेंट्रल पार्ट में होता है बच्चों, ये वाला हिस्सा साइटोसोल कहलाता है। इसका, इसका जो, इसकी जो अपीयरेंस होती है ना वो पतली होती है। ये साइटोसोल होता है, ये कम विस्कस होता है, गाढ़ा नहीं होता, लेस विस्कस। सेल के दरमियान में जो Cytoplasm होता है ना बच्चों, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द, वो ना कम गाढ़ा होता है, कम गाढ़ा होता है, उसको हम नाम देते हैं साइटोसोल, जो कि न्यूक्लियस के करीब है, न्यूक्लियस के करीब है। और जो बाहर वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा जो किनारों पे है, पेरिफेरल हिस्सा है, ये हिस्सा बच्चों साइटोजेल कहलाता है। साइटोजेल, जेल का मतलब क्या होता है बच्चों? जो चीज गाढ़ी होती है वो जेल की तरह होती है। तो विस्कस हिस्सा पेरिफेरल, पेरिफेरल कहते हैं किनारों को। सेल के किनारों पे जो Cytoplasm होता है वो थोड़ा सा जेली जेली की तरह होता है, और सेल के दरमियान वाले न्यूक्लियस के करीब जो Cytoplasm होता है वो बहुत कम गाढ़ा होता है, लेस विस्कस होता है, उसको बच्चों हम साइटोसोल कहते हैं। ठीक है, अब याद रखें इस हिस्से के अंदर Cytoplasm की हरकत भी होती है। माइक्रोफिलामेंट्स की वजह से Cytoplasm हरकत भी करता है, ऐसे ऐसे घूमता भी है, जिसकी वजह से सेल के अंदर मौजूद बाकी की चीजें भी घूमती हैं। दरिया बहता है ना, ऐसे सेल के अंदर Cytoplasm बहता है। इस काम को साइक्लोसिस कहते हैं, जिसको आमतौर पर हम साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग का नाम देते हैं। साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग से क्या मुराद है? Cytoplasm का बहना। इसका मतलब Cytoplasm एक जगह पे फिक्स नहीं रहता, वो फ्लो करता रहता है। क्यों? बीच में माइक्रोफिलामेंट धागे होते हैं, वो धागे कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्ट करते रहते हैं और इस दरिया को बहने पे मजबूर करते रहते हैं। सो Cytoplasm का दरिया बहता है। इससे क्या होता है, जो सेल के कंटेंट्स हैं, जो सेल का माल है, जो सेल का मटेरियल है, वो पूरे Cytoplasm में घूमता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है। अगर एक जगह पे फिक्स रहेगा तो सेल की चीजें फैलेंगी नहीं। तो फैलने के लिए जरूरी है हर हिस्से तक न्यूट्रिएंट्स पहुंच जाएं, हर हिस्से तक चीजें पहुंच जाएं, पहुंच जाएं। उसके मकसद के लिए Cytoplasm को घुमाना पड़ता है, बह, बहना पड़ता है, और इस बहने के प्रोसेस को साइक्लोसिस कहते हैं, साइक्लोसिस कहते हैं। ठीक है बच्चों, ये तो इसकी नेचर हो गई, ये तो इसकी क्या हो गई, नेचर, फिजियोकेमिकल नेचर। अब देखते हैं बच्चों के इसका रोल क्या क्या है, क्या क्या काम करता है Cytoplasm, काम क्या क्या करता है, रोल याद करवाते हैं जी। एक तो रोल वो होता है ना खाने वाला, और एक रोल वो समोसे वाला होता है, ठीक है, रोल समोसा, ये वो वाला रोल नहीं है, ठीक है बच्चों, ये वो वाला रोल समोसा। Cytoplasm का सबसे इंपॉर्टेंट काम यहाँ पे सबसे ज़्यादा मेटाबॉलिज्म कह सकते हैं होती है, ज़्यादा ना कहें बस यूं कहें कि यहाँ पे केमिकल रिएक्शन, मसलन ग्लाइकोलिसिस का जो अमल है वो Cytoplasm में होता है। ग्लाइकोलिसिस पढ़ा ना, ग्लूकोज का टूटना, ग्लूकोज टूट जाता है और ब्रेक डाउन होता है, वो काम Cytoplasm में होता है। कई चीज़ें Cytoplasm में आके स्टोर हो जाती है, उसी तरह सेल के Cytoplasm में चीज़ें स्टोर की जाती हैं ताकि वो आने वाले वक्त में यूज़ हो, हो सके। कौन कौन से मेटाबॉलिज्म होते हैं यहाँ पे? प्रोटीन, प्रोटीन बनती है, प्रोटीन की सिंथेसिस होती है, ठीक है। प्रोटीन बनने के अलावा और कौन से मेटाबॉलिज्म के रिएक्शंस होते हैं? आइस, अब्दुल्ला ने कहा आइस, जी बिल्कुल। गर्मियों में मोहल्ले वाले उस घर से बर्फ़ मांगने जाते हैं जिन्होंने घर में बर्फ़ स्टोर की होती है। अच्छा जी, बायोसिंथेसिस प्रोटीन की प्लस ग्लाइकोलिसिस यानी ग्लूकोज का टूटना, उसके अलावा ग्लूकोजेनेसिस, ठीक है, ग्लूकोनोजेनेसिस भी कहते हैं और ग्लाइकोनोजेनेसिस भी कहते हैं, ठीक है, ग्लाइकोनोजेनेसिस, जेनेसिस के स्पेलिंग बहुत लंबे कर दिए, सही है, ग्लाइकोनोजेनेसिस और ग्लूकोनोजेनेसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस, ठीक है, ग्लूकोनियोजेनेसिस। बच्चों ये सारे काम कहाँ पर होते हैं? Cytoplasm में होते हैं, ठीक है बच्चों, याद हो गया। प्रोटीन बनती है, ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है, ग्लूकोज ब्रेकडाउन होने के साथ साथ ग्लूकोनियोजेनेसिस होती है, ग्लूकोनियोजेनेसिस के अलावा ग्लाइकोनोजेनेसिस भी होती है। ग्लाइकोलिसिस के अंदर ग्लूकोज टूटती है, टूटती है, लिख लें मैं बता रहा हूं, ग्लाइकोलिसिस के अंदर ग्लूकोज टूट जाती है, ब्रेकडाउन होती है। ग्लाइकोनोजेनेसिस के अंदर ग्लाइकोजन बनता है, ग्लाइकोजन, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनता है, और ग्लूकोनियोजेनेसिस के अंदर ग्लूकोज खुद बनती है, ठीक है। प्रोटीन बायोसिंथेसिस में प्रोटीन बनती है, ग्लाइकोलिसिस में ग्लूकोज टूट जाती है और पायरुविक एसिड बनती है। ग्लाइकोनोजेनेसिस के अंदर, सॉरी ग्लाइकोलिसिस में वो है, ग्लाइकोनोजेनेसिस में ग्लाइकोजन बनता है, ठीक है।
ग्लाइकोजेनो और ग्लाइकोनोजेनेसिस भी होती है। यहाँ पे एक वर्ड इस तरह सा मैंने कुछ और लिख दिया, ग्लाइकोजेनोलाइसिस, ये वर्ड लिखा है, ठीक है। मैंने ग्लाइकोजन बनाने वाला रिएक्शन लिखा है, यहाँ पे ग्लाइकोजन को तोड़ने वाला लिखा हुआ है। ग्लाइक है ग्लाइकोजेनोलाइसिस, लाइसिस मीन टूटना है, ग्लाइकोजन को तोड़ना भी Cytoplasm में होगा, और ग्लूकोनो ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूकोज का बनना भी कहाँ होगा, मैं रिपीट कर रहा हूं। प्रोटीन बनना इस protein biosynthesis, glycolysis mean glucose का टूटना, ग्लाइकोजेनोलाइसिस मीन ग्लाइकोजन का टूटना और ग्लूकोज बनना, और ग्लूकोनियोजेनेसिस ग्लूकोज का दूसरे तरीकों से बन जाना, ठीक है। और कौन कौन सी चीजें स्टोर होती हैं बच्चों? स्टोर वो चीजें होती हैं जो यूजफुल चीजें भी हो सकती हैं उनमें, ठीक है, और सबस्ट्रेट कह लें, यूजफुल चीजें कह लें, और सम टाइम वेस्ट प्रोडक्ट भी जो है ना वो Cytoplasm के अंदर स्टोर हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे कंपोनेंट यूजफुल स्टोर होते हैं जिन्होंने एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होना होता है, बाद में काम, मैंने बताया ना बर्फ क्यों स्टोर करते हैं, वो काम आती है, गोश्त क्यों स्टोर करते हैं, वो काम आती है। तो Cytoplasm में यूजफुल कंपोनेंट स्टोर करें क्यों, वो मुख्तलिफ एक्टिविटीज में काम आते हैं, कामों में इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह वेस्ट मटीरियल को बाहर फेंकना होता है, वो काम नहीं, नहीं होते। अच्छा, काम की जो चीज़ नहीं है वो भी स्टोर करते हैं, जैसे डस्टबिन में सारा कचरा स्टोर करते हैं और फिर फेंक आते हैं, ऐसे ही करते हैं ना। सो वेस्ट को भी स्टोर करना पड़ता है ताकि उनको भी बाहर निकाला जा सके। Is it clear students? Cytoplasm का काम क्या है, Cytoplasm के अंदर क्या है, ग्लाइकोलाइसिस और ग्लाइकोजेनोलाइसिस में फर्क क्या है। ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज टूटता है, लिख लें, दोबारा बता रहा हूं, ग्लाइकोलाइसिस में ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज टूटता है और ग्लाइकोजेनोलाइसिस में ग्लाइकोजन टूटता है। फर्क है ना बेटे, ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज टूटता है और ग्लाइकोजेनोलाइसिस में ग्लाइकोजन टूट जाता है। मिलते हैं फिर कल, हैं कल तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें, ढेर सारा गोश्त खाएं, अपनी जान बनाएं और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।